Doubtnut पर होगा अब आपके सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
अपने को इस क्वेश्चन में दिया गया है कि the Edison storage of cell representation, ये कोई सेल का रिप्रेजेंटेशन है। तो बोला है कि the half cell reaction, ये दो हाफ cell reaction दी गई है और उनका ई नोट सेल भी अपने को दिया गया है। और बोला है कि द तीन पार्ट पूछे हैं अपने को, तीन पार्ट पूछे हैं, उनमें बोला है कि what is the cell reaction, वो बोला कि what is the E M F, E M F निकालो, और बोला है कि ये तीन पार्ट पूछे हैं मतलब कुल मिला के, तो वेरी सिंपल है। फर्स्ट पार्ट में अपने को क्या पूछा है कि what is the cell reaction, तो अपने को ये पहचानना होगा कि एनोड किसका होगा, कैथोड किसका होगा। तो हमने देखा कि रिडक्शन पोटेंशियल जिसका ज़्यादा होता है उसका कैथोड होता है, तो रिडक्शन पोटेंशियल किसका ज़्यादा है, Ni_2O_3 वाले का रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा है reduction potential of Fe से। तो Ni two Ni वाले का क्या होगा, कैथोड होगा, Fe वाले का क्या होगा, एनोड होगा। ठीक है, तो एनोड और कैथोड पता चल गए, तो अपने cell reaction क्या हो जाएगी, नेट cell reaction क्या हो जाएगी अपनी, Fe solid plus Ni_2O_3 से क्या होगा, Fe O plus NiO। इसको जब बैलेंस करेंगे तो ये आएगा। ये आप, मैंने डायरेक्ट लिखा है, आप अलग-अलग लिख, लिख के भी कर सकते हैं एनोड और कैथोड वाली को। तो ये अपनी cell reaction हो गई। तो अपने को क्या बोला है, cell reaction हो गई। सेकंड पार्ट में क्या बोला है, what is the EMF। EMF क्या होता है, ई नोट सेल कितना पूछा है, क्या होता है E naught, cathode minus E naught anode होता है। तो कैथोड किसका है अपने, कैथोड निखिल वाले का है, तो point forty minus of minus point eighty seven. तो इसको सोल्व किया तो अपने EMF आ गया, ई नोट सेल कितना आ गया, वन ट्वेंटी सेवन वोल्ट आ गया। ये अपना ई नोट सेल आ गया। और अपने को थर्ड पार्ट में क्या पूछा है, तो थर्ड पार्ट में अपने को पूछा है कि what is the maximum amount of energy that can be obtained from 1 mol Ni2O3, की 1 mol Ni2O3 के फाउंड के लिए कितनी एनर्जी रिक्वायर्ड होगी। तो थर्ड पार्ट में एनर्जी रिक्वायर्ड कितनी होती है Ni2O3 के एक मोल के लिए कितनी एनर्जी रिक्वायर्ड होगी, N F E naught cell, ये अपने एनर्जी रिक्वायर्ड होगी। डेल्टा जी एनर्जी होती है, वही रिक्वायर्ड इसके लिए होगी। तो जब इसको सोल्व किया तो number of transfer electron two है इस रिएक्शन के लिए। एफ की value nine six five hundred into E naught अपने निकाला वन पॉइंट ट्वेंटी सेवन वोल्ट। तो इसको जब सोल्व किया तो two point forty eleven kilo joule अपने एनर्जी आएगी। इतनी इतनी एनर्जी रिक्वायर्ड होगी अपने N I two O three के 1 मोल डिपॉजिट कराने के लिए, प्राप्त करने के लिए। तो ये इसका आंसर हो गया। तो हमने क्या किया, सबसे पहले इस क्वेश्चन में क्या किया कि एनोड और कैथोड पहचाना, एनोड किसका है, कैथोड किसका है, cell reaction लिखी। Cell reaction के बाद हमने क्या लिखा, ई नोट सेल लिखा। वो कैसे लिखा, E naught cathode minus E naught anode, और थर्ड पार्ट में अपने टोटल एनर्जी का फॉर्मूला लगा दिया। Thank you.